Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single
आज हमारे पास है मार्केट के दो सबसे लेटेस्ट स्मार्टफोन Redmi Note 7 और Samsung Galaxy M20 और इस वीडियो में हम करने वाले हैं कैमरा कंपैरिजन और आपको बताएंगे कौन सा फोन का कैमरा कैसा है, कौन सा फोन आपके लिए बेहतर होगा कैमरा पर्पस से और कौन सा फोन आपके लिए बेहतर नहीं होगा। हर चीज़ आपको पूरी डिटेल में यहाँ पे बताने की कोशिश करेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो अगर आपको इन दोनों फोन का कैमरा कंपेरिजन का इंतजार था तो दिल थाम के इस वीडियो को देखिए और बिना लाइक और शेयर के हुए मत जाइएगा। है मैं हूँ संतोष और आप देख रहे हैं Techno Adda. दोनों ही फोन के रियर में ड्यूल रेयर कैमरा सेटअप दिया गया है। Redmi Note 7 में 12 प्लस 2 मेगापिक्सल का ड्यूल रियर कैमरा दिया गया है और Samsung Galaxy M20 में 13 प्लस 5 मेगापिक्सल का ड्यूल रियर कैमरा दिया गया है। और अगर फ्रंट कैमरा की बात करें तो Redmi Note 7 में 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया विदाउट फ्लैश और Galaxy M20 में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है विदाउट फ्लैश। दोनों ही फोन के रियर में फ्लैश लाइट मिल जाता है, लेकिन फ्रंट में कोई भी फ्लैश लाइट नहीं दिया गया है, लेकिन स्क्रीन फ्लैश का दोनों ही फोन में उपयोग किया गया है। अगर दोनों ही फोन का कैमरा इंटरफेस के बारे में बात करें तो दोनों ही फोन में आपको अलग अलग कैमरा इंटरफेस मिलता है, क्योंकि दोनों ही फोन में आपको अलग सॉफ्टवेयर मिलते हैं। एक में MIUI तो दूसरा में सैमसंग का खुद का यूआई दिया गया है। कैमरा इंटरफेस पूरी तरह से अलग है, साथ ही कैमरा के कुछ फीचर भी अलग दिए गए हैं, जैसे कि Redmi Note 7 में आपको टाइम लैप्स, स्लो मोशन वगैरह के फीचर मिल जाते हैं, ए आई सिम डिटेक्शन दिया गया है, लेकिन वहीं पे Galaxy M20 में आपको ये फीचर नहीं दिए गए हैं। लेकिन Galaxy M20 में ए आर स्टिकर वगैरह का फीचर मिल जाता है, जो कि Redmi Note 7 में आपको नहीं मिलता है। तो चलिए आगे देखते हैं दोनों ही फोन का कैमरा परफॉर्मेंस में कितना डिफरेंस है, क्योंकि दोनों ही फोन से हमने फोटो क्लिक कर लिया और साथ ही वीडियो भी क्लिक किया है, तो देखते हैं कि कितना डिफरेंस है, सब कुछ आपके सामने रहेगा। तो सबसे पहला आप सैंपल आपके सामने है, तो देख सकते हैं किस प्रकार का फोटो आया है। Redmi Note 7 का एक साइड है, दूसरी साइड Galaxy M20 का सैंपल आपको दिख रहा है और दोनों ही फोटो की क्वालिटी बहुत ही अच्छी आई है। लेकिन अगर आप वाइडनेस देखेंगे तो Galaxy M20 के कैमरे की फोटो में वाइडनेस आपको ज़्यादा मिलता है, क्योंकि Galaxy M20 में वाइड एंगल वाला कैमरा का यूज किया गया है, लेकिन यह नॉर्मल फोटो है। अगर आप वाइड एंगल में फोटो लेते हैं तो देख सकते हैं आपको किस प्रकार का फोटो मिलता है। वाइड एंगल में तो और भी ज़्यादा खतरनाक फोटो जो है आपको दिखता है, लेकिन पिक्चर क्वालिटी बहुत ही बेकार और ख़राब आ जाती है, जिसके कारण ये फोटो उतना अच्छा नहीं लगता है। अगला फोटो भी हमने आउटडोर कंडीशन में फ्लावर के ऊपर में लिया और आप देख सकते हैं फोटो कितना डिफर आ गया है। Galaxy M20 का फोटो पूरा येलोइश हो चुका है, ऐसा लग रहा है कि सनलाइट इफेक्ट पूरी तरह से उसके कैमरे में आ गया है, जबकि Redmi Note 7 के फोटो में एक जरा भी सनलाइट इफेक्ट नहीं दिख रहा है, पूरी तरह से वाइट फोटो है और पिक्चर क्वालिटी दोनों का बहुत ही अच्छा है। लेकिन हाँ, Galaxy M20 का पिक्चर येलोइश हो चुका है और कह सकते हैं कि आप नेचुरल फोटो आया है, लेकिन फोटो अच्छी नहीं लग रही है, जबकि Redmi Note 7 का फोटो बहुत ही अच्छा आया है और पिक्चर क्वालिटी दोनों का अच्छा है। अगर आप जूम भी करते हैं तो भी दोनों का फोटो में कोई गड़बड़ी नहीं होती है, लेकिन इन दोनों फोटो में से Redmi Note 7 का फोटो मुझे ज़्यादा बेहतर लग रहा है। अगला फोटो भी हमने आउटडोर कंडीशन में लिया और आप देख सकते हैं सेम प्रीवियस वाला इशू यहाँ पे मुझे दिख रहा है। गैलेक्सी M20 का फोटो येलोइश हो गया है और Redmi Note 7 में किसी प्रकार का येलोइश वाला इशू नहीं है, लेकिन यहाँ पे गैलेक्सी M20 की जो डिटेलिंग है वो मुझे ज़्यादा बेहतर लग रहा है। पत्ते की कलर वगैरह बहुत ही अच्छी तरह से उभर कर सामने आया है, लेकिन Redmi Note 7 का डिटेलिंग प्लस जो कलर है वो उतना अच्छा यहाँ पे मुझे नहीं लग रहा है। अगला फोटो हमने आउटडोर कंडीशन में ही लिया है, लेकिन थोड़ा कोने में जाकर के क्लिक किया तो देख सकते हैं फोटो कैसी आई है। Redmi Note 7 में आपको थोड़ा डार्क फोटो दिखता है, जबकि Galaxy M20 में आपको ज़्यादा क्लियर फोटो नजर आ रहा है। तो लो लाइट में यहाँ ज़्यादा बेहतर काम कर रहा है गैलेक्सी M20 कैमरा। साथ ही अगर डिटेलिंग देखेंगे तो दोनों ही में आपको अच्छी डिटेलिंग मिल जाती है, लेकिन लो लाइट की जो फोटोग्राफी है वो गैलेक्सी M20 में मुझे ज़्यादा बेहतर यहाँ पे लग रहा है। अगला फोटो हमने सेम उसी जगह पे क्लिक किया है, लेकिन इसे ब्लर इफेक्ट के साथ क्लिक किया है, यानी कि जैसे आप DSLR mode कहते हैं उस इफेक्ट के साथ फोटो क्लिक किया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं Redmi Note 7 में आपको अच्छा ब्लर इफेक्ट क्रिएट होता हुआ दिख रहा है, लेकिन गैलेक्सी M20 में आपको एक जरा भी ब्लर इफेक्ट क्रिएट होता हुआ नहीं दिखेगा, क्योंकि ऑब्जेक्ट के ऊपर में गैलेक्सी M20 में ब्लर इफेक्ट क्रिएट ना के बराबर ही होता है। अगला फोटो भी हमने ब्लर इफेक्ट के साथ लिया है और आप देख सकते हैं यहाँ पे गैलेक्सी M20 में ब्लर इफेक्ट क्रिएट हो गया है। ऐसा इसलिए क्योंकि गैलेक्सी M20 में क्लोज ऑब्जेक्ट प्लस फेसेस पे ब्लर इफेक्ट क्रिएट होता है, लेकिन अगर प्लांट वगैरह पे आप फोकस करके फोटो लेंगे ब्लर इफेक्ट वाला तो वहाँ क्रिएट नहीं होता है, लेकिन अगर आप फ्लावर और फेस पे क्लोज फोटो लेंगे तो ब्लर इफेक्ट क्रिएट हो जाता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं फोटो अच्छी आई है, ब्लर इफेक्ट भी दोनों ही फोटो में आपको अच्छा मिल रहा है, लेकिन हाँ वही सेम डिफरेंस है कि अगर सनलाइट में आप फोटो लेंगे तो गैलेक्सी M20 का फोटो येलोइश हो जाएगा, वहाँ पे Redmi Note 7 का फोटो आपको येलोइश नहीं दिखता है, जो कि अच्छा लगता है। अगला फोटो हमने आउटडोर कंडीशन में लिया है और आप देख सकते हैं फोटो कैसी आई है। दोनों ही फोन से लिए गए फोटो मुझे अच्छे लग रहे हैं, लेकिन अगर आप डिटेलिंग की बात करेंगे तो वो मुझे गैलेक्सी M20 में फेस के ऊपर में ज़्यादा बेहतर लग रहा है कंपेयर टू नोट 7। और अगर बैकग्राउंड डिटेलिंग देखते हैं तो वो आपको नोट 7 में ज़्यादा बेहतर मिलता है, पत्ते वगैरह के ऊपर में अच्छी डिटेलिंग मिल गई है, लेकिन M20 के बैकग्राउंड पत्ते के ऊपर में डिटेलिंग उतनी अच्छी नहीं आई है, डिटेलिंग एकदम से वॉश आउट सा हो गया है। अगला फोटो हमने प्रो मोड में लिया और दोनों फोन के कैमरे में आपको प्रो मोड मिल जाता है, तो मुझे नॉर्मल और प्रो मोड में एक जरा भी डिफरेंस नहीं लग रहा है, जो आपको नॉर्मल फोटो मिलता है वैसा ही प्रो मोड मुझे यहाँ पे लग रहा है। और यहाँ पे दोनों फोन के कैमरे से आपको अच्छी फोटो क्लिक होता हुआ दिख रहा है, लेकिन हाँ वही सेम इशू है, गैलेक्सी M20 के बैकग्राउंड जो है वो उतनी अच्छी नहीं आए हैं। अगला फोटो हमने खराब नल के ऊपर में लिया है और आप देख सकते हैं फोटो कैसी आई है, क्लोज फोटो है और यहाँ पे हमने ब्लर इफेक्ट को भी ऑन कर रखा था, देख सकते हैं ब्लर इफेक्ट कैसा क्रिएट हुआ। फोटो मुझे दोनों का ठीक ठाक ही लग रहा है, लेकिन जो ब्लर इफेक्ट है वो यहाँ पे गैलेक्सी M20 में मुझे ज़्यादा क्रिएट होता हुआ दिख रहा है कंपेयर टू नोट 7 से। अगला फोटो हमने Redmi Note 7 के कैमरे से लिया और आप देख सकते हैं फोटो कैसी आई। यहाँ पे आप डायनेमिक रेंज देख सकते हैं कैमरे की, और यहाँ जो पिक्चर डिटेलिंग है वो ठीक ठाक है, कुछ ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं है। जो डार्कनेस है वो कैमरे में कुछ ज़्यादा ही मुझे लग रहा है, लेकिन जैसे ही आप गैलेक्सी M20 के इसी फोटो को देखेंगे तो आपको चौंकाने वाला रिजल्ट सामने मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल उलट है। Redmi Note 7 से यहाँ पिक्चर क्वालिटी आपको बहुत ही ज़्यादा क्लियर आई है और जो डिटेलिंग है वो बहुत ही ज़्यादा बेहतर आई है कंपेयर टू नोट 7 से। तो यहाँ पे गैलेक्सी M20 में बहुत ही अच्छा फोटो आया है अगर आप Redmi Note 7 से कंपेयर करते हैं तो।
अगला सैंपल हमारा फ्रंट कैमरा का लिया गया है और आप देख सकते हैं फोटो किस तरह का मिलता है। Redmi Note 7 में बहुत ही अच्छी तरह की फोटो आपको मिल जाती है, जबकि वहीं पे Galaxy M20 का पिक्चर क्वालिटी उतना अच्छा आपको नहीं मिलता है। और साथ ही अगर डिटेलिंग भी देखेंगे तो Redmi Note 7 में आपको ज़्यादा बेहतर डिटेलिंग मिलता है, जबकि Galaxy M20 में उतना अच्छा डिटेलिंग नहीं मिलता है। ज़रा सा जूम करने पर फोटो की क्वालिटी पूरी तरह से गायब हो जाती है। अगर ब्लर इफेक्ट वाली फोटो की बात करेंगे तो दोनों ही फोटो में आप देख सकते हैं ब्लर इफेक्ट अच्छा क्रिएट हुआ है। गैलेक्सी M20 में भी ब्लर इफेक्ट अच्छा क्रिएट होता है, लेकिन पिक्चर क्वालिटी और अगर डिटेलिंग की बात करेंगे तो वहाँ गैलेक्सी M20 में बिल्कुल भी नहीं मिलती है, जो कि Redmi Note 7 में आपको अच्छी डिटेलिंग मिल जाती है। तो ये थे सारे कैमरा सैंपल जो हमने इन दोनों फ़ोन के कैमरे से क्लिक किया था। तो जितने भी कैमरा सैंपल हमने क्लिक किए थे वो सभी हमने आपको दिखा दिया और कंपेयर करके भी आपको बता दिया कि कैसा फोटो दोनों ही फ़ोन के कैमरे से क्लिक हो रहे हैं। तो चलिए अब आपको वीडियो सैंपल दिखाते हैं कि दोनों फ़ोन के फ्रंट और रियर कैमरे से किस प्रकार के वीडियो आप रिकॉर्ड कर सकते हैं और कैसा ई आई स्टेबलाइजेशन दिया गया है। तो ये था हमारा camera comparison Redmi Note 7 और Samsung Galaxy M20 का। उम्मीद है आपको पता चल गया होगा कि कौन सा फोन का कैमरा किस प्रकार का मिलता है। आखिर में मैं बस इतना ही कहना चाहूंगा कि अगर आपका बजट दस हज़ार है और आपको एक अच्छा कैमरा वाला फोन चाहिए तो डेफिनेटली आप Redmi Note 7 को लीजिए, ना कि Samsung Galaxy M20 को, क्योंकि Samsung Galaxy M20 का रियर कैमरा तो बहुत अच्छा है लेकिन फ्रंट कैमरा बहुत ही बेकार है। आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया है जिसकी परफॉर्मेंस बहुत ही बेकार है और साथ ही फ्रंट कैमरा में आपको टैप टू फोकस का भी ऑप्शन नहीं दिया है, जो कि आज के जमाने के लायक बिल्कुल भी ठीक नहीं है। फिक्स्ड फोकस दे दिया है, टैप टू फोकस का ऑप्शन नहीं दिया है और कैमरा परफॉर्मेंस भी उतना अच्छा नहीं मिलता, जबकि Redmi Note 7 में आपको front camera plus rear camera दोनों का परफॉर्मेंस अच्छा मिल जाता है। लेकिन हाँ, अगर आपको सैमसंग का ही फोन लेना है तो फ़ोन अच्छा है, रियर कैमरा का परफॉर्मेंस अच्छा मिलता है गैलेक्सी M20 में, लेकिन फ्रंट कैमरा का परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं मिलता है। तो बाकी अब आप पे छोड़ते हैं, आपको जो भी फ़ोन लेना हो ले सकते हैं, हमने सब कुछ आपको बता दिया। उम्मीद है आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव हेल्पफुल लगा तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। साथ ही कुछ भी पूछना हो या बताना हो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। और पहली बार देख रहे हैं तो इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबाना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आपसे विदा लेते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत एंड टेक केयर।